हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको दाओंगा Nptl और TCS के द्वारा दिये जाने वाले तीन free courses के बारे में जिसे complete कर पाएंगे आप इनका free certificate ये सारे courses काफी अच्छे हैं और जो लोग software industry में आने के लिए programming को prepare करना चाहते हैं वो इन courses का बिल्कुल use कर सकते हैं आप सब जानते हैं Nptl और TCS की certificate की value कितनी जादा होती है ऐसे में आप इन certificate को अपने resume में लगा के resume को strong कर सकते हैं ये course बेसे c data structure और artificial intelligence पर अगर आप 12 पर हैं बी बीटे के किसी भी ट्रांस से हैं या फिर आप BCA, MCA से हैं तो आपको एक course बिल्कुल करना चाहिए कि काफी अच्छे से design किया गया है तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन courses के बारे में तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगो कि आपको इस course के लिए किस तरीके से register करना है और किस तरीके साथ को यहां पर certification मिलेगा इन courses related link मेंने description पर डाल दिया है जिस पर आप click करके इनको access कर सकते हैं पहला course करने के लिए मिल जाता है इस course पर आपको introduction, game playing, problem solving, reasoning बताया गया है और अगर आपको इस course और certificate को ले के कोई doubt है तो आप इनके FAQ section पर आके देख सकते हैं जो भी most common आपके doubt होंगे उनका answer आपको यहां पर मिल जाएगा अगर आप इस course के लिए register करना चाहते हैं तो आपको उपर आजाना है यहां पर आपको subscribe का एक button मिल जाता है आपको इस पर simple click करना है आप जैसी इस पर click करते हैं आप से login करने के लिए बोला जाता है आप यहां पर अपने Gmail या Facebook account से चाहें तो login कर सकते हैं इसके आपको simple Gmail पर click करना है और अपने user ने password डाल के login कर लेना है एक ब button पर click करते ही यहां पर आपको launch का option देखने के लिए मिल जाएगा कई सारे साथियों के message आ रहे थी कि उनको launch का button नहीं मिल रहा है ऐसे में अगर आप browser या device को change करते हैं तो हो सकता है आपको launch का button मिलने लग जाए यहां पर जैसी launch button पर click करते हैं आपके सामने आपका video tutorial आना हो जाए तब तक आपको यहां पर certificate issue नहीं होगा ऐसे में अगर आप एक video lecture को complete कर लेते हैं तो mark से complete button पर आपको click करना है और next button पर click करके next video lecture पर जाना है एक बार सारे video lecture को complete कर लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का message आएगा और यहां पर gate certificate पर click करते ही आपका certificate generate ह हो जाएगा कुछ इस तरीके का certificate format आपको यहां पर मिलेगा दूसरा course से introduction to programming C का अगर कोई person software में अपना carrier बनाना चाहता है तो उसे course बिल्कुल करना चाहिए इस से related link में आपको description पर दे दिया है आप जैसी उस पर click करेंगे आपके सामने यह interface आने लग जाएगा यह course enter, string, file handling बताया गया है अगर आप इस course के enroll होना चाहते हैं तो आपको उपर subscribe का button मिल जाएगा आपको उस पर click करना है और मेरे पहले बताया के सारे steps को आपको follow करना है और आपको यहां पर certificate मिल जाएगा तीसरा जो course है वो है data structure का जो काफी जादा demanding में है लगबग हर बड़ आपको इस course का certificate देखने के लिए मिल जाता है और अगर इसके syllabus की बात की जाए तो इसमें आपको introduction, tree, graph, shorting, searching, stack, queue, link list के बारे में बताया गया है और अगर आप इस course के लिए enroll होना चाहते है तो आपको subscribe का button देखने के लिए मिल जाता है आपको उस पर click करना है और click करते ही आपको course यहाँ पर start हो जाएगा और complete करने पर आपको यहाँ पर certificate मिल जाएगा यह सारे course काफी अच्छे हैं ऐसे में अगर आप इन courses को अच्छे से करके certificate लेते हैं तो यह काफी ज्यादा valuable है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे like कर दीजिए अगर आपने चैन से जुड़ने के लिए आपको description पर link मिल जाएगा आप उसे join कर लिजिए thank you